है मेनुवल में इस्टाउल पर क्लिक कर चुका हूं यहां पर डाउनलोडिंग हो रही है आप कुछ टाइम तक कि वेट करना पड़ेगा तो यहां पर आप देख सकते हैं मैं सिंप्ली स्कॉर्ड़ डाउन करता हूं यह है कुछ आप का आईकन इस तरीक आप का इंटरस दिख श्राए देगा एंड आप इसे मोंटर पर एक्सेस करते हैं यहां पर आप देख सकते हैं इस्टालिंग हो रही है यहां पर आप दैख सकते हैं यहां पर आप दौल्लोड हो चुका है डाश अपको इस्टाल करने के बाद क्या करना पड़ेगा आपको सिंपली हो में और हो में आने के बाद आपको यहां settingस जा। जहां पर आपplings यहां यहां जहां सकते हैं जैसे मैं अपने mobile के setting में जाता हूं and अप्र सेटिंग में आपको सिंपली स्पोल डाउन करना पड़ेगा और आपको नॉटिफिकेशन में जाना होगा जैसे भी नॉटिफिकेशन बार में जाता हूं आपको एप वालाण। करना होगा गईस आपको यहां जो एप है एयन राइट का यहां पर आप देख पा रहा है एंडुन कर देना होगा जैसी आप कोई साथ न extension नहीं जाने वाला आपको क्या करने मै involvement is simply app को नापड़ेगा अगर आप फर्स टाम आप को नाप कर रहे हैं तो तो आपको sign up करना पड़ेगा एंड गाईस आपको यहां से sign up पर click करना होगा यहां अपको email id provide करने होगे एंड password create करना होगा and कोई सबी nickname दे देना होगा गाईस मैं पहले से sign up कर रखा हूँ तो मैं simply आपना email id and password को fill करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं अपने email id को fill कर रहा हूँ and जहाँ आप password create किये हूँ उस password को यहाँ manually enter करना है उसके बाद simply signing पे click करना होगा Guys, मैं यह वीडियो only education purpose के लिए बना रहा हूँ आप इस तरीक का means use ना करें and मैं बिल्कूर रेकमेंड नहीं करूँगा कि आप इसकी कम use चूज़ करें So, first, आपको simply signing पे click करने के बादे यहाँ continue पे click करना पड़ेगा and यहाँ पर आपको commission देना पड़ेगा allow करना पड़ेगा and यहाँ पर आपको simply okay पे click करना पड़ेगा जैसे आप यहां ओकी पर क्लिक करोंगे आपको सामें इस तरह से कुछ इतर फिस आएगा आपको क्या करना पड़ेगा यहां पर सिंप्ली जो है सिक्यूर्टी प्रोफाइल में जाना होगा यहां पर आप जितना भी है जिस जिसको आप एक्सेस करना चाहे तो उसे आप करना चाहरे हो उसे आपको इनीवल करना पड़ेगा तो मैं रेकुमेंड करोंगी आप सब को इनीवल कर सकते हैं एंड आप सब चीज को एक्सेस कर सकते हो गाइस यहां पर आप जो चीज को इनीवल करोगी उसे ही आप वहां वानिटर पर एक्सेस कर सकते हो तो आपके निकनेम देने वाला हूं सब्सक्राइब से यहां मैं वी स्क्राइक निकनेम दे दिया हूं एड इसके बाद आपको सिंप्ली बैक का जाना है गाइस यह एप मुझे सबसे अधा बैटा इस लिए लेगी क्योंकि जब मैं इसे अनिस्टॉल करना चाहूंगा तो यह सब्सक्राइब आपके सामें लिंग पे वाले लिंग पे क्लिक करना होगा जैसे आप वाले लिंग के इस तरह से इंटरफे दिखाई देगा जब यहां पर आपको क्या करना पड़ेगा वहां पर आपने पासवर्ड पक्रियेट किये हो उसे simply यहां sign up करना पड़ेगा तो दो website मैं चाहना पर io user name & password उत्तिक्षा हूं ने होता है जैसे पाइन्फ सफरा से इंटरफेश मैं सीउस्पैंट करें mai's here यहां पर connecting हो रही है यहां पर आप देख सकते हैं मिरे मोबाइल, model number, saw me, redmi, note 7 pro, okay friends, यहां पर आप देख सकते हैं connecting हो रही है, आपको कुछ टाइप तक simply wait करना पड़ेगा, and आप वेट कर सकते हैं connecting हो रही है, guys connecting का process थोड़ा लंबा हो सकता है, यहां पर आप देख सकते हैं connecting हो चुकी है, and get start पर आपको simply click करना है, and guys यहां पर simply मैं add को remove कर देता हूँ, and यहां पर आप देख सकते हैं redmi note 7, and यह मेरा storage, so friends मैं आपको manually लिखा दूँ क्या-क्या feature available है, यहां पर आप देख सकते हैं, यहां पर simply photos में जाता हूँ gallery में, so यहां पर loading हो रहा है, and मेरे जो mobile में जो pick है, जो भी picture है, उसे आप यहां पर देख सकते हैं, यह जो मेरे mobile का photo है, उसे मैं access कर सकता हूँ, so guys यहां मैं folder wise select करके, मैं image को visit कर सकता हूँ, guys यहां पर आप देख रहे हैं, मैं जो भी pick है उसे visit कर पा रहा हूँ, देख पा रहा हूँ, यहां पर काफी interesting लगा यह app, so guys मैं simply scroll down करता हूँ, and यहां पर आप देख सकते हैं, folder wise दिया हूँ है, जो भी pick आप देखना चाहते हूँ, उसे आप access कर सकते हो, guys यहां पर मैं simply कोई सा भी folder क्लिक करता हूँ, यहां पर मैं अपना pixel lab का folder क्लिक करता हूँ, guys यहां पर आप देख सकते हो pixel lab का जो भी pick है, इससे आप देख सकते हो यह भी मेरा thumbnail pick है, guys इसके बाद जो next feature है उसको मैं बता दो, यहां पर आपको simply call पर जाना है, यहां पर आपको all calls देख सकते हो, outgoing incoming सारे call logs आपको provide है, और आप mobile का हर चीज access कर सकते हो, so friends simply आपको यहां पर outgoing पर जाओगे तो आपको outgoing दिख जाएगी, and missed call पर missed call के friends, यहां पर आपको कापकी आदा अच्छा लगा, आप भी से बाद ट्राइ कर सकते हैं, and आप इसका म्यूस को बिल्कुल लाग, so guys इसके बाद जो next feature है वो है my file, यहां पर आप my file को भी access कर सकते हैं, and guys यहां पर आप बहुत सारी जीजों को access कर सकते हैं, simply मैं यहां contact पे click करता हूँ, and guys यहां पर loading हो रही है, एक कुछ time आपको simply wait करना है, guys यहां पर आप देख सकते हैं, मेरे contacts, all contacts आपको यहां provide हो जाएंगे, guys यहां पर आप mobile को हर चीज access कर सकते हो, जो कि मेरे को कापी अधा अच्छा लगा, यहां पर आप तो song को भी access कर सकते हो, कि victim के mobile में कौन कौन सा song है, उसे भी आप देख सकते हो, and guys यह जो app है काफी better है, किसी का भी mobile access कर सकते हो, guys यहां पर आप देख सकते हो, मैं app में जाता हूँ, तो कौन कौन सा app सामने वाला victim इस्टॉल रखा है, उसे भी आप यहां से visit कर सकते हो, यहां से आप देख सकते हो, कौन कौन सा app यूज करता है, जो की काफी interesting लगा मेरे को, guys आप इसकन message को भी visit कर सकते हो, and I simply message पर click करता हूँ, and यहां पर आप देख सकते हो message loading हो रहा है, यहां पर आप message को भी देख सकते हो जो कि सामने आल बिक्टम कौन-कौन से message send करता है एंद कौन से message आता है और टीपी को भी आप visit कर सकते हैं one time password है उसे आप देख सकते हो गाईस आपने यहां पर देखा कि आप simple message किसी का भी मोबाइल हैक कर सकते हो आई होप आपको यह वीडियो कुसंद में आया होगा अगर आपको यह वीडियो को लाइक करते तो थैंक्स पॉर वाचिंग मैं वीडियो